Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपनी बुक का यानी कि Business Studies का मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर कवर करने वाले हैं, जो कि बहुत लेंदी चैप्टर भी है, जिसका नाम है financial management और इसके टॉपिक भी गाइस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो गाइस आज की इस वीडियो में हम इस चैप्टर की Case Studies कवर करेंगे और इस चैप्टर में जो मेन टॉपिक मैंने पकड़ा है, जिसकी Case Studies सबसे ज़्यादा आती है गाइस, वो है वर्किंग कैपिटल के फैक्टर्स एंड फिक्स कैपिटल के फैक्टर्स। बोले तो फिक्स कैपिटल किसे कहते हैं? जो बिजनेस में फिक्स्ड अमाउंट लगाया जाता है बिल्डिंग में, मशीन में है, उसे फिक्स कैपिटल बोलते हैं। और वर्किंग कैपिटल किसे बोलते हैं? जो बिजनेस को चलाने के लिए डे टू डे रूटीन के लिए जो पैसा लगाते हैं हम कैश में, डेटर्स में, स्टॉक में, उसे वर्किंग कैपिटल कहते हैं। तो अब किसी बिजनेस में फिक्स कैपिटल यानी कि मशीन्स वगैरह में ज़्यादा पैसा चाहिए या कम, या फिर हमें स्टॉक वगैरह में यानी कि वर्किंग कैपिटल में ज़्यादा चाहिए या कम, कौन से फैक्टर्स है जो गाइस डिसाइड करते हैं। तो सबसे पहले अपनी बुक खोलो गाइस, क्योंकि बिना बुक के Case Study अधूरी है, क्योंकि आपके कंसेप्ट क्लियर होने बहुत ज़रूरी है। अगर आपको इस पर वीडियो देखनी है फिक्स कैपिटल के फैक्टर्स या वर्किंग कैपिटल के, तो उस पर सेपरेट वीडियो बन रखी है गाइस, जिसमें हर एक फैक्टर को समझाया गया है, आप उसे देख सकते हो ताकि आपके कंसेप्ट क्लियर हो और उसके बाद मेरे साथ इस वीडियो में जुड़कर Case Studies सॉल्व कर सकते हो। आपको बिजनेस की Case Studies, बिजनेस की प्लेलिस्ट पूरी गाइस बन रखी है, जिसमें हर एक चैप्टर, हर एक टॉपिक कवर किया गया है, तो आप उसे देख सकते हो। अब गाइस हम आगे बढ़ते हैं अपनी Case Studies की ओर। तो देखो फिक्स कैपिटल के बहुत सारे फैक्टर्स हैं, वर्किंग कैपिटल जो भी आते जाएंगे वो मैं रेगुलर आप मतलब अच्छे तरीके से कोशिश करूंगी कि अच्छे तरीके से आपको याद करा सकूँ, समझा सकूँ। सबसे पहले Case Study स्टार्ट करते हैं गाइस। देखो यहाँ पर जो बात हो रही है क्वेश्चन की, state with the reason whether the working capital requirement of Indian Logistics will be high और लो। तो हमें यहाँ ये बताना है कि भाई इस इंडियन लॉजिस्टिक कंपनी को वर्किंग कैपिटल ज़्यादा चाहिए या कम चाहिए। तो भाई पता करते हैं पहले कंपनी है क्या। Question, Indian Logistics has its own warehousing arrangement at a key location across the country. Indian Logistic का क्या काम है गाइस, उसके अपने वेयर हाउस है, ठीक है, जहाँ पर सामान रखा जाता है। Its warehousing services help business firm to reduce their overhead, increase efficiency and cut down distribution time. अच्छा, अब उसने एक वेयर हाउसेस बना रखे हैं। अब आप ये बताओ कि उसको डे टू डे बिजनेस चलाने के लिए, देखो जब उसने वेयर हाउस बनाए होंगे तब तो उसने मोटा पैसा लगाया होगा, ज़मीन खरीदी होगी, बनाया होगा, लेकिन उन्होंने हमसे पूछा क्या वर्किंग कैपिटल, उन्हें डे टू डे काम चलाने के लिए ज़्यादा पैसा चाहिए कम, क्योंकि वो एक सर्विस इंडस्ट्री है, वो सर्विस प्रोवाइड कर रही है, उसने अपनी जगह दे दी, लोग आके अपना सामान रख सकते हैं और पैसा कंपनी कमा रही है इंडियन लॉजिस्टिक, क्योंकि वो वेयर हाउस दे रही है उनको सामान रखने के लिए। तो ऐसे केस में वेयर हाउस को क्या डेली किसी कैश की नीड है? नो गाइस, उसे कोई वो सामान रीसेल परचेज ऐसा कुछ भी नहीं कर रही ना, वो मैन्युफैक्चर कर रही है कि भैया उसे रॉ मटेरियल खरीद के लाना है। उसने तो एक जगह लेके डाल दी है, लोग आते हैं उसमें सामान रखते हैं और निकल लेते हैं। तो ऐसे केस में गाइस जहाँ पर हमें कोई सामान खरीदने की नीड नहीं है, कुछ करने की नीड नहीं है, ये ऐसी सर्विसेज इंडस्ट्रीज़ में, वैसे भी जनरल सर्विसेज इंडस्ट्रीज जो सर्विस प्रोवाइड करते हैं, सेवा देते हैं, सेवा मतलब फ्री वाली नहीं, सेवा देते हैं मतलब इन द सेंस मैन्युफैक्चर कुछ नहीं करते, तो ऐसी इंडस्ट्रीज़ में गाइस हमें वर्किंग कैपिटल की कम ज़रूरत होती है। जब हमें मैन्युफैक्चरिंग करना होता है ना, तब हमें रॉ मटेरियल भी डालना पड़ता है, बहुत सारी चीज़ें लेनी पड़ती है, लेबर बुलानी पड़ती है, तो ऐसे केस में तो ज़्यादा होती है, लेकिन सर्विस इंडस्ट्री में हमें वर्किंग कैपिटल की कम रिक्वायरमेंट है। आगे ये क्या पूछ रहे हैं गाइस, इसका second part, explain any two factors affecting working capital replacement, यानी कि कौन से दो अदर फैक्टर्स है जो ये डिसाइड कराते हैं रिप्लेसमेंट, पता नहीं क्यों इन्होंने लिखा है, रिक्वायरमेंट होना चाहिए इसका। तो guys nature of a business हो सकता है, अगर बिजनेस मैन्युफैक्चरिंग है तो ज़्यादा। अच्छा, इसके अगर अलावा हमें बताने हैं तो इसके अलावा देखो आपका क्रेडिट अलाउड है, क्रेडिट अवेल्ड है, आपका आपका स्केल ऑफ ऑपरेशन है, आप बड़े स्केल पे काम करोगे आपको ज़्यादा वर्किंग कैपिटल चाहिए, वहीं अगर आप छोटे स्केल पे करते हो तो कम चाहिए। तो ये सारे हम बता सकते हैं। इसके बाद सेकंड केस स्टडी है जो गाइस, उसमें बोला है state with the reason whether the working capital requirement of Bharat Express will be high और लो। देखो यहाँ पर ना आपकी वर्किंग कैपिटल की केस स्टडी सारी कवर हो जाएंगे, तो आपका कंसेप्ट क्लियर रहेगा कि अगर बिजनेस के एग्जाम में केस स्टडी वर्किंग कैपिटल या फिक्स कैपिटल पर आती है तो कोई गलती नहीं होगी आपसे, राइट। तो गाइज यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बोला है, state with reason whether the working capital requirement of Bharat Express will be high और लो। अब भारत है या भरत है, स्पेलिंग सेम ही रहती है। सो, देखो है क्या, हम बताते हैं, ठीक है, इनको ज़्यादा चाहिए या कम चाहिए working capital. Bharat Express specialises in a courier services. क्या है इनका, कोरियर सर्विसेज का काम है, समझ जाओ भाई, सर्विसेज का काम है तो कम वर्किंग कैपिटल चाहिए। It's a wide range of express package and parcel services help business firm to make sure that the goods are made available to the customer at the right place at the right time. Okay, वो चाहते हैं कि भाई हमारा, अ, मतलब जो भी कोरियर सर्विस है सही समय पर पहुंच सके, सही टाइम पर, ठीक है, सही जगह पर सही समय पर पहुंच सके। तो ऐसी इंडस्ट्रीज़ को कम वर्किंग कैपिटल चाहिए गाइस, क्योंकि ये सर्विस इंडस्ट्री है, कुछ इन्हें डे टू डे का पैसा नहीं लगाना, कोरियर को पहुंचाना है, कोई मैन्युफैक्चरिंग नहीं है, कुछ नहीं है, तो इन्हें कम वर्किंग कैपिटल चाहिए। Name any two type of current asset, तो आप कोई भी करंट एसेट अपना बता सकते हो, आपके स्टॉक होता है, डेटर होता है, आप बता सकते हो, करंट एसेट, कैश बता सकते हो, ठीक है। इसके बाद थर्ड केस स्टडी है गाइस, इसमें क्या बोला है, identify the factor affecting fix capital requirement of Fashionate private limited. यहाँ पे फिक्स कैपिटल बतानी है गाइस, यहाँ पे बताना है कि इनको मशीन्स, बिल्डिंग एंड ऑल में पैसा ज़्यादा चाहिए या कम चाहिए होगा। तो देखो, Radhika and Vani who are young fashion designer left their job with a famous fashion designer chain to set up a company Fashionate Private Limited. यानी कि राधिका एंड वानी कौन है गाइस, यंग फैशन डिज़ाइनर्स हैं जो अपनी जॉब छोड़ देते हैं With the famous fashion designer के पास से जॉब छोड़ देते हैं। क्यों? To set up a company Fashionate private limited, क्योंकि उन्हें अपनी कंपनी खोलनी है। Good. They decided to run a boutique during the day and coaching classes for entrance examination of National Institute of Fashion Designing in the evening. भैया वो कहते हैं कि दिन में तो बुटीक चलेगा और इवनिंग में हमारी क्लासेस चलेंगी फैशन, फैशन डिजाइनिंग की। Okay, for the coaching centre they hire the first floor of a nearby building. और कोचिंग सेंटर के लिए वो पास में एक बिल्डिंग का फर्स्ट फ्लोर हायर करते हैं। Their major expense was money spent on photocopying of notes for their student. भैया फोटोकॉपी में उनको पैसा खर्च करना पड़ रहा है तो वो बोल रहे हैं बड़ा पैसा खर्च हो रहा है। They thought of buying a photocopier knowing fully that their scale of operation was not sufficient to make a full use of the photocopier. तो वो बोलते हैं कि भैया मशीन खरीद लेते हैं, पर उन्हें पता है कि वो मशीन प्रॉपर यूटिलाइज नहीं हो पाएगी। हालांकि उनका फोटोकॉपी में पैसा लग रहा है, बट मशीन खरीद के उनकी प्रॉपर यूटिलाइज नहीं हो पाएगी, बट वो सोच रहे हैं कि खरीद लेते हैं। In the basement of the building of a Fashionate private limited, अब वो तो फर्स्ट फ्लोर पे है और बेसमेंट में कौन है? प्रवीण एंड रमेश। क्या करते हैं? Were carrying on a printing and stationery business. अरे भाई नीचे प्रिंटिंग का काम कर रहे हैं वो लोग। In the name of a Neo Print private limited, Radhika approached Praveen with a proposal to buy a photocopier jointly, which would, uh, which could be used by both of them without making separate investment. Praveen agreed to this. भैया राधिका जाती है प्रवीण के पास और उससे बात करती है कि भाई मैं इतनी बड़ी मशीन खरीदूंगी, भैया बड़ी महंगी आ रही है, एक लाख की, ऐसा करते हैं दोनों मिलके खरीद लेते हैं, तुम्हारा तो काम है, तुम्हें भी यूज़ हो जाएगी, हमें भी यूज़ हो जाएगी। तो अब ऐसे बताओ कि identify the factor affecting fix capital requirement of a Fashionate private limited. अब कौन सा फैक्टर है गाइस जो ये डिसाइड करा रहा है कि भाई इनकी फिक्स कैपिटल ज़्यादा लगेगी या कम? तो गाइस लेवल ऑफ कोलैबोरेशन, अगर हमें कोलैबोरेशन का मौका मिलता है तो हमें पैसा कम लगाना पड़ता है। अभी अगर सपोज करो कि हम इंस्टीट्यूट खोलते हैं चार बंदे मिलके, कम पैसा लगाना पड़ेगा, एक बंदा खोलता है ज़्यादा। सेम वे में एटीएम अगर हर एक बैंक का होगा उनको ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी, लेकिन चार बैंक मिलके एक एटीएम खोल देते हैं कम। तो यहाँ पर भी कोलैबोरेशन का, अ, जो पॉइंट है, तो आइडेंटिफाई द फैक्टर, कौन सा फैक्टर है फिक्स कैपिटल का? लेवल ऑफ कोलैबोरेशन, जो ये डिसाइड कराता है कि हमें फिक्स कैपिटल ज़्यादा चाहिए होगी या कम। अगर इन्हें कोलैबोरेशन का मौका नहीं मिलता तो ऑफकोर्स इन्हें पूरी मशीन खरीदनी पड़ती, लेकिन मिल रहा है तो इन्हें कम कैपिटल की ज़रूरत होगी। Explain briefly any two more factor affecting the fix capital. Two more बहुत सारे भाई, कोई सा भी बता सकते हो आप। टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन, डाइवर्सिफिकेशन, अगर हमें डाइवर्सिफाई करना होता है बिजनेस को तो भी फिक्स कैपिटल की ज़रूरत होती है। टेक्नोलॉजी अपग्रेड अगर हमारी बहुत जल्दी जल्दी होती है तो भी हमें फिक्स कैपिटल की ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो बहुत सारे अदर फैक्टर्स भी हैं इसके। इसके बाद गाइज हम फोर्थ केस स्टडी पे चलते हैं अपनी, जिसमें identify the factor affecting fix capital requirement, again fix capital का बताना है, which made Praveen Kaushik to choose furniture business over a mobile phone.
ठीक है, अब यहाँ पर हम लोगों को आइडेंटिफाई करना है fix capital requirement Praveen Kaushik को to choose furniture business over a mobile phone, यानी कि पहले उसका मोबाइल फ़ोन का काम था गाइस, अब वो फर्नीचर का खोलना चाहता है। तो हमें यही बताना है कि कौन सा फैक्टर यहाँ पर बात करी जा रही है फिक्स कैपिटल की। Praveen Kaushik after leaving his job wanted to start a firm with his son. Praveen Kaushik अपनी जॉब छोड़ने के बाद अपने बच्चे नहीं बेटे के साथ बिजनेस करना चाहता है। His son was keen that the firm may start manufacturing of mobile phone with some unique features. उसका बेटा बोलता है कि भाई पापा हम लोग ना मैन्युफैक्चरिंग करते हैं किस चीज़ की, मोबाइल फ़ोन की, और जिसमें कुछ अच्छे फीचर्स हो, की फीचर्स हो और अलग यूनिक। ठीक है, Praveen Kaushik felt that the mobile phone are prone to quick obsolescence, यानी कि प्रवीण को लगता है भाई मोबाइल फ़ोन तो आए दिन नए आते रहते हैं, तो इसकी जो टेक्नोलॉजी है वो बहुत जल्दी क्या हो जाती है, ऑब्सोलिसेंस हो जाती है, ख़त्म हो जाती है, राइट। तो अब वो क्या कहता है, and heavy fix capital investment would be required regularly in the business, यानी कि हमें हर बार फिक्स कैपिटल बहुत ज़्यादा लगानी पड़ेगी नए नए फ़ोन बनाने के लिए। Therefore he convinced his son to start a furniture. वो कहता है अपने बेटे से कि फर्नीचर का काम कर लेते हैं, फर्नीचर में भी पैसा ज़्यादा लगेगा लेकिन रोज़ रोज़ नहीं लगेगा क्योंकि इसमें रोज़ रोज़ टेक्नोलॉजी अपग्रेड नहीं होगी। तो ऐसे केस में गाइस कौन सा फिक्स कैपिटल, अ, इन्होंने फैक्टर को देखा और डिसाइड किया, तो इन्होंने डिसाइड किया गाइस टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन के बेस पर, यानी कि जहाँ पर टेक्नोलॉजी बहुत जल्दी अपग्रेड होती है वहाँ पर हमें ज़्यादा पैसे की नीड होती है एवरी टाइम, जबकि जहाँ पर टेक्नोलॉजी इतनी जल्दी अपग्रेड नहीं होती तो आप जो मटेरियल बनाकर रख दोगे वो बिक जाएगा कुछ समय में, पर आपने मोबाइल बना के रख दिए वो दो महीने बाद ही ओल्ड फ़ोन कहलाने लग जाते हैं, राइट, क्योंकि आए दिन नया मॉडल आता है। तो यहाँ पर उसने टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन की बात करी है। सेकंड क्वेश्चन इसमें जो है guys, also explain any two more factors, तो आप वो बता सकते हो, मैं आपको बता ही चुकी हूँ। अब गाइस हम लोग आते हैं अपनी फिफ्थ Case Studies पर। तो उससे पहले, अ, फिफ्थ Case Study में हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, give any one reason discussed above with the help of a firm in managing its working capital efficiently. तो यहाँ पर गाइस, अ, एक रीज़न बताना है जो यहाँ पर बताया गया, give any one reason discussed above, जो Case Study में रीज़न एक्सप्लेन है with the help the firm in managing its working capital efficiently, यानी कि कौन सा रीज़न है जिसकी वजह से फर्म अपनी वर्किंग कैपिटल एफिशिएंटली मैनेज कर पा रही है, तो उसके फैक्टर्स की ये बात कर रहे हैं कि किस वजह से उसकी वर्किंग कैपिटल प्रॉपरली मैनेज है। तो आप Case Study पहले पढ़ते हैं। नाम है Arohan limited and automobile manufacturer was diversifying into manufacturing two wheeler. भैया ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर है और वो अब दो व्हीलर भी बनाना चाहते हैं, यानी कि टू व्हीलर्स में आना चाहते हैं।
They knew that India is on a growth path. वो कहते हैं इंडिया एक ग्रोथ पाथ पे है। भैया पेट्रोल के दाम तो इतने बढ़ा रखे हैं, काहे का ग्रोथ पाथ हो रहा है। And a new breed of a consumer is eager for a first vehicle. अच्छा, वो कहते हैं कि जो नई जनरेशन है वो टू व्हीलर लेने के लिए ज़्यादा ईगर रहती है। The market responded very well to the new product, और मार्केट जो है नए प्रोडक्ट को बहुत जल्दी अच्छे तरीके से रिस्पॉन्स करती है। The company did not have to allow credit. Company कहती है भैया हम उधार पे सामान नहीं बेचेंगे। As it had advance order from a four to six months with deposit पे, क्योंकि उनके पास ऑलरेडी इतने ऑर्डर है चार से छः महीना के, ठीक है, और उन्होंने ऑलरेडी पैसा दे रखा है। Also due to efficiency in managing their operation, as soon as a vehicle was off the assembly line, it was out to the dealer. Also due to efficiency in managing their operation, यानी कि वो इतने अच्छे तरीके से अपना बिजनेस ऑपरेट कर रहे हैं, vehicle was off the assembly line, it was out to the dealer. अब डीलर के पास जाने लग गए, यानी कि उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से अपने बिजनेस को मैनेज किया है। तो guys, give any one reason discussed above which help the firm in managing its working capital. अच्छा, किस रीज़न की वजह से गाइस वो आ, ये काम कर पाए, क्योंकि उन्होंने किस वजह से उनको वर्किंग कैपिटल में कोई कमी नहीं आई। तो यहाँ पर ना एक लाइन लिखी है थर्ड लाइन में, the company did not have to allow credit as it had advance order. Company credit allow नहीं करती, अगर कंपनी क्रेडिट अलाउ करती होती, उधार पर बेचती होती, तो उसके पास पैसे की कमी हो जाती। तो यहाँ पर जिस फैक्टर की बात हो रही है वो थर्ड लाइन में डिस्कस किया गया है, that is the credit allowed. अगर कंपनी क्रेडिट अलाउ करती है तो समटाइम्स उसको वर्किंग कैपिटल की कमी पड़ जाती है, जबकि यहाँ पर वर्किंग कैपिटल एफिशिएंटली मैनेज हुआ है, मैनेज हुआ है किसकी वजह से, क्रेडिट अलाउ जो उसने नहीं रखा। उसने कहा भैया डिपॉजिट करो एडवांस में और लेके जाओ, तो वो रीज़न है। और दो अदर फैक्टर आप वर्किंग कैपिटल के बता ही सकते हो। आगे बढ़ते हैं गाइस अपनी केस स्टडी में। So guys next case study जो है, identify the factor affecting the working capital. Again working capital का क्वेश्चन है, बोर हो रहे हो? अच्छा, बोर नहीं होने का, <laughs> अपने कंसेप्ट क्लियर करने का है गाइस। अच्छा, आपको एक चीज़ बताती हूँ, लाइक ये जो स्टोन्स हैं जो हम पेपर पर यूज़ करती हूँ मैं बेसिकली, ये ऋषिकेश के हैं। तो जो भी स्टूडेंट्स ऋषिकेश रहते हैं, आप लोग इतने लकी हो ना गाइस कि वहाँ पर इतने सुंदर सुंदर पत्थर हैं। मतलब जब भी मैं ऋषिकेश जाती हूँ तो वहाँ से एक दो ज़रूर उठा के लाती हूँ, क्योंकि घर में इतने सुंदर लगते हैं ये। और स्पेसिफिकली मैं अपने पढ़ाई के समय पर अपने पास रखती हूँ, क्योंकि एक तो पेपर को उठने नहीं देते, दूसरा इनको देख के ही ना कुछ एक अच्छा सा फील आता है। तो जो भी ऋषिकेश में रहते हैं प्लीज़ कमेंट करना। सो गाइज देखो आगे बढ़ते हैं, अब थोड़ा सा मूड फ्रेश हुआ, आगे बढ़ते हैं। अब हमारी सिक्स केस स्टडी में भी हमें वर्किंग कैपिटल के बारे में ही बताना है।
In the paint industry, various raw material are mixed in a different proportion with petroleum for manufacturing different kind of paint. भाई देखो ये जो इंडस्ट्री है ना पेंट की इंडस्ट्री, और ये बहुत सारे रॉ मटेरियल मिलाकर पेंट बनाते हैं। One specific raw material is not readily and regularly available to the paint manufacturing company. एक स्पेसिफिक रॉ मटेरियल है गाइस जो हमेशा उनको उपलब्ध नहीं होता है, ठीक है। Bonler Paint Company is also facing this problem and because of this there is a time lag between placing the order and the actual receipt. और इसकी वजह से क्या होता है कि जब वो ऑर्डर देते हैं और टाइम पर ऑर्डर आने में समय लग जाता है, यानी कि पर्टिकुलर गाइस वो रॉ मटेरियल आने में टाइम लग जाता है। But once it receive the raw material it take less time in converting into the finish goods. तो जैसे ही आता है उसके बाद हम अपना काम स्टार्ट कर देते हैं तो हमारा प्रोडक्ट बन जाता है, बट जो टाइम गैप है वो बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर वो पूछ रहे हैं identify the factor affecting the working capital. ऐसे गाइस बिजनेसेस को जहाँ पर उनको सामान मंगाने में समय लगता है, यानी कि availability of a raw material उनके पास इतनी ज़्यादा अवेलेबल नहीं है, फैसिलिटी नहीं है कि उन्हें ईजिली सामान मिल जाए, तो ऐसे केस में हमें वर्किंग कैपिटल इन्वेस्टमेंट ज़्यादा चाहिए क्योंकि हम ज़्यादा मंगा के रखेंगे और मंगाएंगे भी उतने टाइम गैप का कि जैसे सपोज करो मैंने आज ऑर्डर किया, एक हफ्ते बाद सामान आएगा, तो एक हफ्ते का तो मेरे पास सामान पड़ा होना चाहिए ना। तो इसलिए मुझे ऐसे केस में रॉ मटेरियल के केस में, अवेलेबिलिटी ऑफ रॉ मटेरियल के केस में पैसा ज़्यादा चाहिए होगा। और अगर हमें बहुत आसानी से आज ऑर्डर करो शाम को मिल जाता है तो हमें एक हफ्ते के लिए अपना रॉ मटेरियल मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं होगी, राइट। तो यहाँ पर क्योंकि हमें बहुत टाइम लगता है सामान को मंगाने में रॉ मटेरियल, तो availability of a raw material के ये फैक्टर की बात कर रहे हो और ऐसे केस में हमें पैसा ज़्यादा चाहिए, ठीक है। उसके बाद गाइज अगेन इन्होंने दो अदर फैक्टर्स पूछे जो आप बता सकते हो। देन इसके बाद हम नेक्स्ट केस स्टडी करते हैं गाइज, जिसमें इन्होंने पूछा है which objective of financial management has been referred to in the above paragraph. तो ऑब्जेक्टिव बताना है financial management का, ये थोड़ा सा अलग सा आया, अच्छा लगा सुनकर। Lotus Food Limited, Lotus Foods Limited is a multinational company, MNC है guys, and Mister Raghav Chadha is its finance manager. He is making effort to increase the market value of the capital invested by equity shareholder. वो भाई लगा पड़ा है कि भैया इक्विटी शेयर होल्डर के जो शेयर्स के प्राइस है मार्केट में वो बढ़ जाए। He had, he had already read in 10+2, आपकी क्लास में उसने बिजनेस स्टडी के टेक्स्ट बुक्स में पढ़ा था that it could be possible only when the market price of the share increases. तो वो कहता है कि मार्केट प्राइस जो है शेयर्स का तभी इंक्रीज हो सकता है, and the market price of the share could increase only when he takes optimum investment decision. तभी हो सकता है जब हम इन्वेस्टमेंट डिसीजन सही लेते हैं।
ऑप्टिमम फाइनेंसिंग डिसीजन, जब हम अपना फाइनेंसिंग डिसीजन सही लेते हैं। And third is the optimum dividend, यानी कि बोले तो financial management के तीनों डिसीजन जब हम सही लेते हैं तो हमारे मार्केट शेयर के प्राइसेस बढ़ जाते हैं। He did the same and achieve success, और उसने ऐसे ही किया, उसने investment, financing, dividend decision proper लिया और उसके मार्केट में इक्विटी शेयर के प्राइसेस बढ़ गए। तो यहाँ पे किस ऑब्जेक्टिव की बात कर रहे हैं गाइस, financial management की। सो गाइस financial management का सिर्फ एक ऑब्जेक्टिव होता है, that is the wealth maximisation. Wealth maximisation बोले तो पैसा को बड़ा करना, और पैसा बड़ा करने का मतलब क्या है बिजनेस में, अपने शेयर के प्राइसेस को इंक्रीज कर देना, यानी कि increase in the market price of the equity shares. तो ये इसका मकसद था। यही गाइस financial management का एक लौता ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। क्या ऑब्जेक्टिव है कि increase in the market price of the equity share holders, यानी कि वेल्थ मैक्सिमाइजेशन जिसे हम कहते हैं, वो करना था। एक्सप्लेन द ऑब्जेक्टिव, अब आपको इसे एक्सप्लेन कर देना है, जो मैं आपको डेफिनेशन बता रही हूँ उसी को लिखना है और एक्सप्लेन कर देना है। सो गाइज ये आज की Case Studies थी, आई होप आप लोगों को समझ आई होंगी और आई होप आपका जो working capital and fix capital का जो कंसेप्ट था वो क्लियर हुआ होगा। एंड इसके अलावा गाइज कोई भी अगर केस स्टडी पर अटकते हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर आईडी है Tabitamassey, उसकी फ़ोटो क्लिक करके भेज सकते हो। Thank you.